देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है find the product of the zeroes of the quadratic polynomial two x square minus seven. तो एक quadratic polynomial हमारे पास है जो कि कितना है two x square minus seven. अब हमें इस quadratic polynomial के प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़ को फाइंड करना है। देखिए कभी भी अगर किसी quadratic polynomial के सम ऑफ ज़ीरोज़ या प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़ को फाइंड करना हो तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं, उस quadratic polynomial के कोफिशिएंट्स को लिख लेते हैं। कोफिशिएंट्स क्या होते हैं, ए बी और सी। तो ए क्या होता है, जो एक्स स्क्वायर के साथ में होता है उसको हम ए कहते हैं, तो ए यहाँ पर कितना हो जाएगा टू। और बी, बी क्या होता है, जो एक्स वाली टर्म होती है, एक्स के साथ में जो होता है वो क्या होता है बी। अब अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो इसमें बी वाली टर्म ही नहीं है, तो बी कितना हो जाएगा यहाँ पर ज़ीरो। और सी क्या होता है, जो कांस्टेंट टर्म होती है, तो यहाँ पर कांस्टेंट टर्म कौन सी होती है जिसमें एक्स नहीं होता है, तो यहाँ पर कितना है माइनस सेवन, तो ये कितना आ जाएगा माइनस सेवन। अब हमें क्या निकालना है इसका प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़। तो product of zeroes, product of zeroes का जो फॉर्मूला होता है वो होता है सी अपॉन ए। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो सी हमारे पास कितना है माइनस सेवन और ए हमारे पास कितना है टू, ठीक है। तो ये क्या आ चुका है हमारा प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़, ये इसका आंसर आ चुका है।